सो फाइनली हम लोगों ने थोड़ा जुगाड़ लगा के कैमरा सेट कर लिया है। सो फाइनली एक तारीख आ चुकी है, एक दिसंबर 2000 साल 2022 का आखिरी महीना है। GATE 23 एस्पिरेंट के लिए लास्ट दो महीने बचे हैं। तो 23 GATE एग्जाम लिखने वाले स्टूडेंट, देखो दो तीन कैटेगरी हो सकती है, जॉब वाले भी होंगे, सेमेस्टर वाले भी होंगे, तो बहुत सारे मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट अभी सेमेस्टर एग्जाम में एंगेज होंगे। सेमेस्टर एग्जाम के बाद या किसी का अगर कंप्लीट हो गया होगा तो उन्हें बड़ा सा वो लग रहा होगा कि यार कहीं भूल तो नहीं गए। तो ऐसे स्टूडेंट जिनने सब कुछ पढ़ रखा है तो वो टेंशन मत लीजिए, उनके दिमाग में कहीं ना कहीं जो GATE का मटेरियल वो है, सिर्फ रिवीजन करने की देर है। टेस्ट को बहुत अच्छे से लगाइए और साथ में रिवीजन करते रहिए। जो टेस्ट को उसको एनालाइज भी करना है, अपनी गलतियों को सुधारना है, अगले टेस्ट में वो गलतियां नहीं दोहराना है। ऐसे स्टूडेंट जो तीन चार पांच सब्जेक्ट करे हैं या जॉब में हैं, तो वैसे स्टूडेंट नया मत पढ़िए, जो आपने पढ़ रखा है उसी को अच्छे से एग्जीक्यूट करने का कोशिश करिए। टेस्ट दीजिए, टेस्ट से नहीं भागना है। चाहे आपने पांच सब्जेक्ट पढ़े हो, छह पढ़े हो, चार पढ़े हो, जो भी पढ़ा हो, जितना पढ़ा हो, अब आगे नया मत पढ़िए, जितना पढ़ा है उसी को बहुत अच्छे से रिवाइज करिए और टेस्ट दीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं GATE 24 और 25। अच्छा, 23 वाले स्टूडेंट्स के लिए एक चीज और है कि आपको अब ये पता लग गया है कि आपकी ब्रांच का पेपर किस दिन होने वाला है। तो इसमें मैं बात करूंगा जैसे इलेक्ट्रिकल EC वाले जो स्टूडेंट है, खासकर इलेक्ट्रिकल वाले अगर स्टूडेंट इंस्ट्रूमेंटेशन से एग्जाम लिखना चाहते हैं तो अब आपके सामने गैपिंग अच्छा है, है ना, पाँच छह दिन का टाइम है आपके पास बीच में, तो उसमें आप बहुत अच्छे से इंस्ट्रूमेंटेशन के सब्जेक्ट रिवाइज करके उसका पेपर में अपीयर हो सकते हैं। क्योंकि पिछली बार I think electrical और इंस्ट्रूमेंटेशन एक ही दिन होने की वजह से, या I think आगे पीछे ही था या एक दिन ही था, करेक्ट करना मुझे, बहुत ज़्यादा गैप नहीं था, तो उस चक्कर में क्या हुआ था कि बहुत सारे स्टूडेंट अच्छे से परफॉर्म नहीं करे थे। बट इस बार इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट या इंस्ट्रूमेंटेशन वाले स्टूडेंट जो इलेक्ट्रिकल से लिख रहे हैं, तो उन दोनों को बहुत अच्छा एडवांटेज है, गैपिंग मिला हुआ है। चलो बात करते हैं 24 के स्टूडेंट्स के लिए। 24 और 25 वाले स्टूडेंट जो कि अभी सेमेस्टर में व्यस्त थे, सेमेस्टर एग्जाम खत्म कर रहे हैं, चल भी रहा होगा तो जिनका 10 से 15 दिन में खत्म हो जाएगा, वो स्टूडेंट अपने अपकमिंग सेमेस्टर में देखिए कि कौन उसका सिलेबस देखिए और GATE का सिलेबस देखिए। अब बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर आपके Gcentric एप्लीकेशन पे जो कोर्सेस है उससे हमारा क्या सेमेस्टर एग्जाम निकल जाएगा? तो मैं आपको बोलूंगा कि GATE का सिलेबस इंजीनियरिंग का ही सिलेबस होता है, बस इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जो एग्जाम होता है उसमें ज्यादा न्यूमेरिकल नहीं होते, थ्योरी डेरिवेशन और ये पूछते हैं। बट GATE के एग्जामिनेशन में न्यूमेरिकल होते हैं, बट न्यूमेरिकल बिना थ्योरी बिना डेरिवेशन के नहीं निकलता, इसलिए हम लोगों ने हर एक सब्जेक्ट बिल्कुल स्क्रैच से पढ़ाया है। अब ये आप देख रहे होंगे इसके पाटीदार सर मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हैं, बिल्कुल बुनियादी लेवल पे, बिल्कुल एकदम बिल्कुल जीरो लेवल से आपको सिखा रहे हैं चीजें, क्योंकि GATE में क्वेश्चन बनाने के लिए फंडामेंटल्स बेसिक्स बहुत जरूरी है। खासकर GATE 23 वाले सुन लीजिए कि इजी और मीडियम लेवल को ही आपने बहुत अच्छे से टारगेट कर लिया, बहुत अच्छा स्कोर लेके आ जाओगे, ठीक है। तो 24, 25 वाले स्टूडेंट लग जाइए अपने प्रिपरेशन में, इंडिविजुअल सब्जेक्ट हम लोगों ने रख रखे हैं, सारे individual subject one month, three month, six month, one year, two year, three year, सब कैटेगरी में कोर्सेस अवेलेबल है Gcentrick एप्लीकेशन पे। और शुरुआत के कुछ सब्जेक्ट हम लोगों ने सपोर्ट कैटेगरी में रखे हैं ताकि आपकी इनिशियल प्रिपरेशन पे फाइनेंशियल बर्डन नहीं आए, ठीक है। तो अपने सेमेस्टर के सब्जेक्ट देखिए, गेट का सिलेबस देखिए, ताकि आपको दो बार मेहनत नहीं करना पड़े, तो गेट के, के साथ साथ आपका सेमेस्टर भी कवर हो जाएगा, है ना। और ऐसा है कि कोई सब्जेक्ट ऐसा है, अच्छा सब्जेक्ट का सीक्वेंस भी बहुत जरूरी है, जिनको सीक्वेंस नहीं पता है Gcentrick App के चैट बॉक्स पे डालना, हम लोगों ने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं, उसकी लिंक आपको प्रोवाइड कर देगी टीम, ताकि सब्जेक्ट का सीक्वेंस किस तरीके से पढ़ना है। नहीं तो बहुत सारे स्टूडेंट बिना नेटवर्क की जानकारी के एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स उठा लेते हैं, क्योंकि उनको लगता है हमारे सेमेस्टर में तो एनालॉग पढ़ लें, बट एनालॉग के लिए आपको नेटवर्क थ्योरी आना जरूरी है, इसी वजह से सीक्वेंस का आपको खासा ध्यान रखना है, ठीक है। और बात करें अगर हम लोग जीपीसी गेट प्रिपरेशन कैलेंडर वाले स्टूडेंट्स, जो कि पिछले आ, पिछले मंथ हम लोगों ने जीपीसी कैलेंडर लॉन्च किया था, उसमें क्या किया है, देखो बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं सर जीपीसी में तो कोई वीडियो ही नहीं डाला आपने। जीपीसी जिन लोगों ने पहली बार नाम सुना है, आप जाइएगा Gcentrick App पे, वहां पे एक रुपए में जीपीसी का एक कोर्स बना होगा जिसके अंदर एक कैलेंडर है, पूरा हम लोगों ने कैलेंडर दे दिया है किस सीक्वेंस में आपको सब्जेक्ट पढ़ना है, कब कब पढ़ना है, ताकि आपका डिसिप्लिन बना रहे। जो लोग बना ले अच्छी बात है, जो लोग नहीं बना पाए तो उस कैलेंडर को फॉलो कर सकते हैं। उसमें हमने सब्जेक्ट सेमेस्टर ब्रेक भी दिया था ताकि 20-25 दिन जिनका इधर उधर हुआ है सेमेस्टर में, तो वो जो ब्रेक है उसको कंपनसेट कर सकते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट का एक क्वेश्चन था कि सर जीपीसी के अकॉर्डिंग हमें 10-15 दिन ज़्यादा लग रहा है। कोई टेंशन वाली बात नहीं है, शुरू का सब्जेक्ट है, पहला सब्जेक्ट है, तो उसमें 10-15 दिन अगर ज़्यादा लगे तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लर्निंग अच्छे से करो, जल्दी जल्दी नहीं करना है, सीखते भी जाना है। कुछ स्टूडेंट ने टाइमली फिनिश भी कर लिया है, अच्छी बात है, तो जीपीसी को देखिए, है ना। और बहुत सारे स्टूडेंट जीपीसी को फॉलो कर रहे हैं और मैं पूरी आपको बोल सकता है कि आश्वासन दूंगा कि बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आ जाओगे। अगर उस सीक्वेंस से आपने सब्जेक्ट खत्म कर लिए तो बहुत अच्छा कुछ कर ले जाओगे, ठीक है। तो बस यही बात करना था। 23, 24, 25 हो चुका है, जीपीसी हो गया। सेमेस्टर वाले स्टूडेंट जो सेमेस्टर के अभी माहौल से थोड़ा सा निकलोगे, गेट वाले स्टूडेंट जो कि सी सिंसियर कैंडिडेट हैं, प्लीज आपके दिमाग में सब कुछ है, कहीं नहीं गया है गेट का मटेरियल, थोड़ा सा रिवीजन और टेस्ट सीरीज देने की बात है, ठीक है गाइस। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो एंड करता हूँ, आपको ऑल द बेस्ट बोलता हूँ। सभी अपने अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहें, टाइम बहुत ही कीमती है, बिना टाइम वेस्ट करें, एक एक दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आने वाले स्कोर कार्ड बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा उन स्कोर कार्ड का, क्योंकि आने वाले टाइम में जनरल इलेक्शंस भी हमारे देश में, ठीक है गाइस। तो ऑल द बेस्ट, अच्छे से तैयारी करो, अच्छे से पढ़ते रहो। और 23 में जो लोग सोच रहे हैं कि यार ठीक आएगा या नहीं आएगा, वो ये सोचिए कि बेहतरीन होगा, जो हमने पढ़ा है एग्जाम में वही आएगा। Okay, thank you.